हाय एवरीवन, अब बात करने वाले हैं कि PHP का हमारा First Program कैसे लिख सकते हैं। ये बहुत सिंपल होता है। सबसे पहले आपको एक न्यू फाइल क्रिएट करनी है। अब कहाँ करनी है, किस लोकेशन पे करनी है, don't worry, मैं आपको बता दूंगा जब क्रिएट करेंगे। बट उसकी एक्सटेंशन होनी चाहिए .php। अब आप एक Question पूछ सकते हो, एक्सटेंशन क्या होती है? देखो, जब भी हम लोग फाइल क्रिएट करेंगे ना, तो फाइल नाम के लास्ट में .php ऐड कर देंगे। उससे क्या होगा, सिस्टम को ये समझ में आएगा कि अच्छा, इस फाइल के अंदर जो कोड लिखा वो PHP का है, इस फाइल की टाइप है वो PHP है। और भी आप लोगों ने बहुत सारी जगह पे देखा होगा कि फाइल के नाम के लास्ट में लिखा होता है .html, जिससे पता चलता है कि इस फाइल का जो टाइप है वो HTML है। .txt, .jpg, .png, ये एक्सटेंशंस होती हैं, इनसे हमेशा फाइल का टाइप पता चलता है। ऑल राइट, अच्छा, फाइल बनाने के बाद में हम लोग उसको ओपन करेंगे और उसके अंदर PHP का टैग लगाएंगे। PHP के टैग लगाने के बाद उसके अंदर हम लोग कोड लिख सकते हैं। सो एक सिंपल सी एक लाइन का कोड लिखेंगे और उसका आउटपुट चेक करेंगे Browser के ऊपर कि वो आउटपुट प्रॉपरली काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। ये आउटपुट आप किसी भी Browser के ऊपर चेक कर सकते हो, क्रोम, फायरफॉक्स, जो भी आपको ठीक लगे। और जो कोड लिखोगे ना, ये भी आप किसी भी एडिटर के अंदर कर सकते हो। मैं यहाँ पे VS Code editor use करने वाला हूँ, because वो पर्सनली मैं उसको यूज करता हूँ, मुझे अच्छा लगता है। अदरवाइज आपको जो भी कोड एडिटर अच्छा लगे वो यूज कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले चलते हैं htdocs वाले फोल्डर के अंदर। सो, मैं यहाँ पे फाइंडर के अंदर जाके htdocs वाले फोल्डर के अंदर जाऊंगा। यहाँ पे अगर आपको ना थोड़ा सा लेआउट अलग दिखे तो don't worry, because मैं यहाँ पे मैक ऑपरेटिंग सिस्टम यूज कर रहा हूँ। आप वहाँ पे हो सकता है विंडोज या फिर हो सकता है लिनक्स यूज कर रहे हो, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। बस आपको htdocs वाले फोल्डर के अंदर आना है, और कैसे आना है ये मैं आपको पहले बता चुका हूँ। सो, इसके अंदर हम लोग आ, क्या करेंगे, एक न्यू फाइल क्रिएट करते हैं, न्यू फोल्डर क्रिएट करते हैं, जिसका मैं यहाँ पे नाम रख देता हूँ ट्यूटोरियल्स। सारी की सारी फाइल्स हम लोग यहीं पे बनाएंगे और उनको धीरे धीरे गिट के ऊपर भी डालते रहेंगे ताकि उनका कोड आपको भी मिल जाए। सो ये ट्यूटोरियल्स नाम से मैंने एक फोल्डर बना लिया। अब मैं क्या करता हूँ, जो भी एडिटर आपको यूज करना है, जैसे कि मैं VS Code use कर रहा हूँ, इसको यहाँ पे ओपन करता हूँ, ठीक है। और इसके अंदर जो हमारा फोल्डर है ना, उसको भी ओपन कर लेंगे। बहुत सिंपल है। क्या करना है आपको, यहाँ पे ओपन फोल्डर के ऊपर जाना है इस तरीके से। htdocs के अंदर यहाँ पे ट्यूटोरियल्स वाला फोल्डर दिख गया ना, इस पे ओपन कर दो और आपका यहाँ पे फोल्डर ओपन हो जाएगा। इसके अंदर कोई भी फाइल नहीं है। अगर आप यहाँ पे भी चेक करना चाहो तो यहाँ पे भी कर सकते हो, इसके अंदर कोई भी फाइल नहीं है, ठीक है। अब मैं यहाँ पे एक फाइल क्रिएट कर देता हूँ। इस फाइल का नाम है सिंपली रखता हूँ यहाँ पे हेलो हाइफन वर्ल्ड, इस तरीके से, और एक्सटेंशन होगी इसकी .php। अदरवाइज ये फाइल काम नहीं करेगी, आपके PHP का कोड काम नहीं करेगा अगर आपने लास्ट में .php नहीं लिखा तो। ये इसकी एक्सटेंशन ही होती है, ठीक है। और अब देखो, इन सबको मैं एक्स्ट्रा चीज़ों को कैंसिल कर देता हूँ। यहाँ पे आप आओगे ना तो आपको यहाँ पे hello world नाम से फाइल भी दिख जाएगी। परफेक्ट। सो अब आपको क्या करना है, इसके अंदर सिंपली कोई भी PHP का कोड आप लिखना चाहो वो लिख सकते हो।
बट सबसे पहले जैसे मैंने आपको बताया टैग्स लगाने होते हैं। टैग्स क्या होते हैं, इस तरीके से एंगुलर ब्रैकेट्स लगानी है, उनके बाद क्वेश्चन मार्क लगाने हैं और यहाँ पे लिख दो PHP. PHP लिखने के बाद स्पेस देके एंटर मार दो। तो इसको जो आपको यहाँ पे ऊपर दिख रहा है ना, ये बोलते हैं PHP का ओपनिंग टैग, ये होता है PHP का क्लोजिंग टैग, यानी कि जो PHP का कोड होगा ना इसके अंदर ही लिखा जाएगा। अगेन मैं आपको बता रहा हूँ, एक्सटेंशन PHP होनी चाहिए। मान लो HTML की एक्सटेंशन है और उसके अंदर आप ऐसे PHP का टैग लिखोगे ना तो वो काम नहीं करेगा। फाइल हमेशा डॉट PHP ही होनी चाहिए, तभी काम करेगी। ऑल राइट, अच्छा अब मैं यहाँ पे करता हूँ इको और यहाँ पे लिखता हूँ hello world, लास्ट में सेमीकोलन। अभी एको क्या करती है, जो भी हम लोग यहाँ पे एको करते हैं ना वो हमें प्रिंट हो जाता है हमारे ब्राउजर वाले के ऊपर, हमारे पेज के ऊपर प्रिंट हो जाएगा। और यहाँ पे कोट्स क्या होते हैं, सिंपली अगर आप लोग ऐसे लिखोगे ना ऐसे, तो इसको समझ में नहीं आएगा कि ये क्या लिख दिया। तो जब भी हम लोग डायरेक्टली कोई चीज प्रिंट करना चाहते हैं तो इस तरीके से डबल कोट्स में या फिर इस तरीके से सिंगल कोट्स के अंदर उनको लिखना पड़ता है हमें PHP के अंदर। ऑल राइट, ये आप लोगों ने इसको हम लोग स्ट्रिंग बोलते हैं। अगर आपने पहले कभी सी, सी प्लस प्लस या फिर जावा वगैरह में काम करा है तो आपको पता होगा स्ट्रिंग क्या होता है। नहीं पता कोई बात नहीं, बस एक बार के लिए चेक कर लो कैसे ये रन करता है। उसके बाद में स्ट्रिंग व्रिंग हम लोग जितने भी इंटीजर वगैरह होते हैं सब कुछ हम लोग कवर करने वाले हैं। अब ये चेक करते हैं ब्राउजर के ऊपर कि इसका आउटपुट आ रहा है कि नहीं आ रहा। तो सबसे पहले मैं लिखूंगा यहाँ पे लोकल होस्ट, लोकल होस्ट लिखने के बाद मैं यहाँ पे लिखूंगा ट्यूटोरियल्स, ट्यूटोरियल्स आ गया ये वाला। और अगर आप ट्यूटोरियल को डायरेक्टली ओपन करोगे ना तो इसके अंदर आपको फाइल दिख जाएगी हेलो वर्ल्ड, या फिर डायरेक्टली आप यहाँ पे फाइल का नाम लिख दो हेलो वर्ल्ड और इसको ओपन करोगे, यहाँ पे आपको मिल गया हेलो वर्ल्ड। अब इसको कुछ चेंज करना चाहते हो तो चेंज भी कर सकते हो, जैसे कि मैं यहाँ पे कर देता हूँ लाइक दिस वीडियो, ठीक है, सेव करो, ये परफेक्टली काम कर रहा है, ठीक है। इवन ना ये बहुत पावरफुल है, अगर आप इसके अंदर लिखोगे टेन प्लस टेन तो आप देखना आपको यहाँ पे डायरेक्टली इसका आउटपुट दिखेगा ट्वेंटी। अब एक क्वेश्चन पूछ सकते हो कि अगर आपने कभी सी, सी प्लस प्लस पे काम किया है तो यार कि हमें ऊपर से ना बहुत सारी चीजें इंपोर्ट करनी पड़ती थी, स्टूडियो कोनियो वगैरह वो चीजें होती थी, तो वो यहाँ पे इंपोर्ट नहीं करनी पड़ती। जी नहीं, PHP बहुत सिंपल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, आपको कोई भी लाइब्रेरी वगैरह को ऊपर इंपोर्ट नहीं करना है, जस्ट सिंपली अपना प्रोग्राम लिखना स्टार्ट करो, टैग लगाओ और अपना काम करना स्टार्ट करो, दैट्स ऑल, ठीक है। इसके अंदर अच्छा ऐसा नहीं है कि इको आप एक ही लगा सकते हो, इको आप दो भी लगा सकते हो। जैसे मैंने आपको बताया ना इको का मतलब क्या होता है कि प्रिंट करके देता है। अगर मैं यहाँ पे एक और लगा देता हूँ, लेट से हेलो Anil Sidhu, ठीक है, तो ये दोनों दो दो को भी काम करेंगे, ऐसा नहीं कि एक ही को काम करेगा। अगर मैं इसको यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ तो देखो यहाँ पे आ गया, बट इसके बीच में स्पेस नहीं आया। अब स्पेस वगैरह कैसे आता है वो हम लोग धीरे धीरे देखेंगे, वो आपको पता चलेगा आराम से, बट अभी के लिए हम लोगों को इतना काफी है। आप एक चीज और ट्राई कर सकते हो अगर आप चाहो तो। अगर मैं इस टैग से बाहर एक ही चीज रख देता हूँ मैं यहाँ पे, अगर इस टैग से बाहर मैं कुछ लिखने की कोशिश करता हूँ, जैसे मैंने लिखा यहाँ पे इको हेलो ये लिख दिया। तो अब क्या होगा, अगर ऐसा लिखोगे तो आपको यही आउटपुट में दिख जाएगा, ये एग्जीक्यूट होके नहीं आने वाला, इको का इको ही दिख गया, ये एग्जीक्यूट नहीं हुआ, ठीक है। अगर एग्जीक्यूट होता तो हमें क्या दिखता, हेलो दिखता। जैसे मैं आप लगा देता हूँ सिंपली, ऊपर टेन प्लस टेन लगाया ना तो उसका आउटपुट हमें कितना दिख रहा है यहाँ पे ट्वेंटी। अगर मैं यहाँ पे टेन प्लस टेन लगाऊंगा तो इसका आउटपुट हमें कितना मिलेगा, यही मिलेगा जो लिखा हुआ है, बिकॉज ये कोड एग्जीक्यूट ही नहीं हुआ, राइट। तो अगर आपको ये वाला कोड एग्जीक्यूट करना है तो इस ब्रैकेट के इस जो टैग है हमारा उसके अंदर ही डालना पड़ेगा। ऑल राइट, सो ये हमारा सिंपल सा प्रोग्राम था। अब नेक्स्ट वाले पार्ट के अंदर मैं आपको ये बताऊं कि इसके अंदर आप एच टी एम एल कैसे ऐड कर सकते हो, ठीक है। इस तरीके से चलेंगे और धीरे धीरे हम लोग और भी आगे बढ़ते चलेंगे कि किस तरीके से हम लोग वेरिएबल्स वगैरह ले सकते हैं, किस तरीके से वेरिएबल्स को फंक्शंस क्रिएट कर सकते हैं, उनको प्रिंट वगैरह करवा सकते हैं, सब कुछ। All right, thank you so much for watching this video. कुछ कंफ्यूजन है, कुछ डाउट है, मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हो। ये मेरा पेटीएम का डोनेशन नंबर है। एंड देखो, आपके लिए सब्सक्राइब करना, लाइक करना, कमेंट सेक्शन में फीडबैक देना कंप्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट है। सो कर दो भाई प्लीज, उससे मुझे थोड़ा सा मोटिवेशन मिल जाएगा। Thank you everyone.